Asia cup 2023 का आगाज जल्द ही होने वाला है, लेकिन अभी तक टीम इंडिया के स्क्वाड का ऐलान नहीं किया गया है। ऐसा माना जा रहा था कि जसप्रीत बुमराह की वजह से लेट हो रहा है और KL rahul की Fitness को देखते हुए थोड़ा सा बीसीसीआई लेट कर रही है स्क्वाड का अनाउंसमेंट करने के लिए। लेकिन आपको बता दें कि अब जसप्रीत बुमराह बिल्कुल फिट हो चुके हैं। आपने देखा होगा इंडिया और आयरलैंड का जब पहला टी ट्वेंटी मैच हुआ उसमें जसप्रीत बुमराह ने दो विकेट चटकाए और साथ ही साथ उनकी कप्तान भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी और वो उनकी बॉलिंग में वो धार देखने को मिल रही थी जो इंजरी के पहले देखने को मिलती है। आपको बता दें कि जसप्रीत बुमराह ने बहुत ही अच्छी बॉलिंग करी है और इससे पता चलता है कि वो asia cup और वर्ल्ड कप के लिए बिल्कुल पूरी तरह से फिट हो चुके हैं और वो asia cup और वर्ल्ड कप में खेलते हुए नजर आएंगे। लेकिन इसी के साथ साथ kl rahul की Fitness पर भी एक बहुत बड़ा Update आ रहा है। आपको बता दें कि वो Update ये है कि जो एनसीए में प्रैक्टिस मैचेस ऑर्गेनाइज करवाए गए थे उसमें kl rahul ने बहुत अच्छा और शानदार प्रदर्शन दिखाया है। बीसीसीआई के एक सूत्र ने भी kl rahul की Update दी है, हेल्थ Update. चलिए आपको बताते हैं कि बीसीसीआई के सूत्र ने अपने स्टेटमेंट पर क्या कुछ कहा kl rahul की Fitness को लेकर। kl rahul ने मैच सिमुलेशन कार्यक्रम में लंबे वक्त तक बल्लेबाजी करते हुए और कीपिंग करते हुए शानदार Fitness दिखाई है। उन्होंने इस हफ्ते की शुरुआत में बैटिंग शुरू कर दी थी और अब विकेट कीपिंग भी जोड़ दी है। इससे पता चलता है कि kl rahul बल्लेबाजी के साथ-साथ विकेट कीपिंग भी करनी उन्होंने शुरू कर दी है और यही उम्मीदें लगाई जा रही हैं कि kl rahul अब जल्द से जल्द asia cup में खेलते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि अगर वो asia cup में खेलेंगे तो वो पांचवें नंबर पर बल्लेबाजी कर सकते हैं या चौथे नंबर पर बल्लेबाजी कर सकते हैं। अगर चौथे पोजीशन का जो स्लॉट है वो अगर किसी खिलाड़ी ने नहीं भरा तो, क्योंकि आपको बता दें कि चौथे नंबर की जो बल्लेबाजी की प्रॉब्लम है वो बढ़ती जा रही है, कोई भी बल्लेबाज इस नंबर पर फिट नहीं बैठ रहा है। तो kl rahul एक ऐसे मैच्योर बल्लेबाज हैं जो ओपनिंग भी कर सकते हैं और तीसरे नंबर पर भी खेल सकते हैं, चौथे नंबर पर भी खेल सकते हैं, पांचवें छठे नंबर पर भी खेल सकते हैं। उन्होंने खेले भी हैं ऐसे मैचेस। तो आपको बता दें कि पांचवें नंबर पर तो kl rahul खेलते हुए नजर ही आएंगे। और अगर उनके इंजरी की बात करें तो ipl 2023 में फील्डिंग करते वक्त उनके पैर में चोट लग गई थी, जिसके बाद से फिर उनकी सर्जरी कराई गई थी और सर्जरी के बाद तब से वह एनसीए में रिहैब कर रहे थे और रेस्ट कर रहे थे और अब फाइनली जाके उनकी Fitness update सामने आई है और वो सिलेक्शन के लिए अवेलेबल हैं। और आपको बता दें कि अब वो asia cup में भी हमें खेलते हुए नजर आ सकते हैं। asia cup की बात करें तो अभी कुछ टीमों ने ऐलान कर दिया अपने स्क्वाड का और कुछ टीमों ने अभी तक नहीं किया, जिसमें से एक इंडियन टीम भी है और हम यही उम्मीद करते हैं कि इंडिया भी जल्दी से अपने स्क्वाड का ऐलान कर दे। बाकी आपको क्या लगता है कि kl rahul हमें asia cup में खेलते हुए नजर आएंगे या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।